जब हम योग अभ्यास करते हैं तो योग अभ्यास में ये बहुत अच्छा अनुभव हम कर सकते हैं कि जैसे ये अलग है, मैं अलग हूँ। और ये अगर अभ्यास कोई करता है तो धीरे धीरे ऐसे लगेगा कि बिल्कुल शरीर अलग है, मैं आत्मा अलग हूँ। ये योग की संपूर्ण स्टेज है जिसमें दोनों की अलग अनुभूति हो।
हम्म।
बहुत काल तक इस शरीर के साथ हम रहे हैं, आत्माएं इस शरीर में रही हैं, इसलिए इस शरीर में जुड़ गई, जैसे कंबाइंड हो गई, मिक्स हो गई, इसलिए बार बार कोई ना कोई कर्मेंद्रिय अपनी तरफ खींच लेती है। मेडिटेशन में जब हम आत्मिक स्थिति का अभ्यास करते हैं, देही माना आत्मिक स्थिति, देह और उसके अपोजिट देही, तो देह और देही ना आत्मा और शरीर, इन दोनों का अलग अनुभव होने लगे।
हम्म। हम्म।
फिर हम कर्म करेंगे, बात करेंगे, सुनेंगे, लेकिन ऐसे लगेगा कि जैसे सुनने वाला अलग है, कर्मेंद्रियां अलग हैं।
हम्म। हम्म।
ये कर्मातीत स्थिति माना जो हमारी संपूर्ण स्टेज है, जिससे ब्रह्मा बाबा ने प्राप्त किया, उस स्टेज को हम भी प्राप्त करें तो इसके लिए अभ्यास की ज़रूरत है।
जी। हम्म।
और मेडिटेशन करने वालों को ये अभ्यास जरूर करना चाहिए कि मैं इस देह से अलग हूँ।
परमात्मा कहते हैं कि कर्मातीत अर्थात देह के बंधन से भी मुक्त। कर्म कर रहे हैं लेकिन उनके कर्मों का खाता नहीं बनेगा, जिससे कि न्यारे रहेंगे, कोई अटैचमेंट नहीं होगी। कर्म करने वाला अलग और कर्म अलग है, ऐसे अनुभव दिन प्रतिदिन होता जाएगा।
ये कर्मातीत स्टेज जो ब्रह्मा बाबा ने प्राप्त की, नंबरवार बनती है हर एक की, एक जैसी नहीं बनती है। लेकिन जब हम अभ्यास करते हैं, वास्तव में कई सोचते हैं कर्मातीत माना कर्म से न्यारे हो गए, अतीत हो गए। कर्म में हैं, कर्म छोड़ करके तो हम इस शरीर में रह ही नहीं सकते।
हम्म।
सुनना भी तो कर्म है, भोजन करना भी कर्म है, सांस लेना भी कर्म है।
हम्म।
तो इस कर्म क्षेत्र पर आत्मा बिना कर्म के नहीं रहती। लेकिन कर्मातीत स्टेज में उस कर्म का बंधन नहीं बन रहा है। कर्म किया, न्यारे हो गए, मैं कराने वाली आत्मा अलग हूँ। ये प्रैक्टिस जब बढ़ती जाती है तो कर्म क्षेत्र पर कोई भी कर्म हम कर रहे हैं वो कर्म खींचता नहीं है, उसके बंधन नहीं बनते और ऐसा लगता है कि कराने वाली मैंने कराया और अलग हो गया। तो ये प्रैक्टिस करते करते वो स्टेज बनेगी।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं जब तुम बच्चे सब मेरे समान बनोगे तो सूक्ष्म वतन में जैसे अभी बाबा हैं, ब्रह्मा बाबा अभी सूक्ष्म वतन में हम बच्चों का इंतजार कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम सबको भी कहते हैं बच्चे जब यहाँ से संपूर्ण बन करके कर्मातीत बन करके सूक्ष्म वतन में आओगे, फिर एक साथ ऊपर चलेंगे, परमधाम घर का गेट खुलेगा और फिर नई सृष्टि पर जो शुरुआत होगी सतयुग की, वहाँ पर हम पुनर्जन्म जन्म लेंगे आके। तो ये एक बहुत गहरा राज है और वो राज ब्रह्मा बाबा और शिव बाबा दोनों आत्माएं हम सबको सुना रही हैं।